स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Yojna gyan4u में, जहां हम आपके लिए सरकार द्वारा लाई गई नई नई योजनाएं और उनकी अपडेट लेकर आते हैं। आज राशन कार्ड वालों के लिए बड़ी खबर है, क्योंकि अक्टूबर से गेहूं बंद हो गए हैं और मिलेंगे इसके बदले में आपको पांच बड़े ये फ़ायदे। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखें। अगर आप हमारे इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में बेल आइकन की घंटी दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस की जानकारी तुरंत मिल सके। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर जरूर करें। राशन कार्ड धारकों को अक्टूबर में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है, तो क्या है ये फ़ायदा, आइए जानते हैं इस वीडियो में। और वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखें ताकि आपको पूरी अपडेट मिल सके। गरीब व आर्थिक रूप से कमजोर लोगों को कम कीमत में अनाज प्रदान करने हेतु राशन कार्ड जारी किया जाता है। इस राशन कार्ड के द्वारा किसी भी राशन दुकान से निर्धारित मात्रा में अनाज प्राप्त किया जा सकता है। इसमें चावल और गेहूं प्रमुख होते हैं, लेकिन कई लोगों को गेहूं नहीं मिल रहा है। ऐसे में अधिकांश लोगों के मन में ये सवाल आता है कि हम भी अपने राशन कार्ड में गेहूं को कैसे चालू करें। यहाँ हम आपको इसकी ही जानकारी देने वाले हैं। खाद्य विभाग पात्रता के अनुसार राशन कार्ड योजना का लाभ प्रदान करने के लिए अलग अलग प्रकार के राशन कार्ड जारी करती है, जैसे गरीब रेखा से नीचे जीवन यापन करने वालों को बीपीएल राशन कार्ड, गरीबी रेखा से ऊपर वालों को एपीएल कार्ड, इसी तरह अन्य तरह के राशन कार्ड जो व्यक्ति के पात्रता के अनुसार उन्हें दिया जाता है। अगर आपको राशन में गेहूं चालू करवाना है तब आपका नाम एनएफएसए योजना में जुड़ा होना चाहिए। लेकिन ध्यान दें कि केवल गरीब व श्रमिक वर्ग को ही इसका लाभ मिलता है। अगर आप पात्र हैं फिर भी आपको राशन कार्ड में गेहूं नहीं मिलता है तब आप आवेदन करके इसे चालू करवा सकते हैं। लेकिन अधिकांश लोगों को इसकी जानकारी नहीं होने के कारण परेशान होते रहते हैं। इसलिए यहाँ हम आसान तरीके से बता रहे हैं कि राशन कार्ड से गेहूं कैसे चालू करें। सबसे पहले गेहूं चालू करने का फॉर्म यानी खाद्य सुरक्षा फॉर्म प्राप्त करें। यहाँ आप इसकी वेबसाइट पर जाकर इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। अब फॉर्म को फॉर्म को प्रिंट कर लें। इसके बाद अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तब ग्रामीण फार्म भरें, अगर आप शहरी क्षेत्र में निवास करते हैं तब आप शहरी फार्म को भरें। हमने दोनों शहरों के फार्म उसमें दिए हुए हैं, आप लिंक में जाकर चेक कर सकते हैं। आवेदन फार्म में आवेदक का नाम, मुखिया के परिवार का पूरा विवरण साफ साफ शब्दों में भरें। फार्म को पूरी तरह से भरने के उपरांत आवेदक का हस्ताक्षर या अंगूठे का निशान लगाएं। आवेदन फार्म के साथ दस्तावेज जैसे Aadhaar card, passport size photo, श्रमिक कार्ड आदि जरूरी दस्तावेज की कॉपी लगाएं। आवेदन फार्म में ग्राम पंचायत के ग्राम प्रधान या नगर पंचायत अध्यक्ष से अनुमोदन हेतु सील व हस्ताक्षर जरूर करवा लें। इस तरह तैयार किए गए आवेदन फार्म को संबंधित खाद्य विभाग के कार्यालय में संबंधित अधिकारी के पास जमा कर दें। आपके आवेदन की जांच उपरांत आपका नाम भी खाद्य सुरक्षा में जुड़ जाएगा। इसके बाद आपको भी गेहूं मिलने लगेगा। इसके संबंध में और अधिक जानकारी के लिए आप खाद्य विभाग कार्यालय में संपर्क कर सकते हैं। आशा करते हैं जानकारी फायदेमंद होगी और ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। धन्यवाद। कोई सवाल अगर आपको पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।